नितिवचन अध्याय 29 जो बार बार डाटे जाने पर भी हट करता है वह अचानक नाश हो जाएगा और उसका कोई भी उपाय काम ना आएगा जब धर्मी लोग शिरोमनी होते है तब प्रजा आनंदित होती है परंतु जब दुष्ट प्रभुता करता है तब प्रजा हाय हाय मारती है जो पुरुष बुद्धी से प्रिती रखता है अपने पिता को आनंदित करता है परंतु वेशाओं की संगती करने वाला धन को राजा न्याय से देश को स्थीर करता है, परंतु जो बहुत घोस लेता है, उसको उलट देता है, जो पुरुष किसी से चिकनी चुपली बाते करता है, वह उसके पैरों के लिए जाल लगाता है, बुरे मनुश का अपराद फंदा होता है, परंतु धर्मी आनदित होकर जय ज करता है, धर्मी पुरुष कंगालों के मुकदमे में मन लगाता है, परंतु दुष्ट जन उसे जानने की समझ नहीं रखता, ठटा करने वाले लोग नगर को फूंग देते हैं, परंतु बुद्धिमान लोग क्रोध को ठंडा करते हैं, जब बुद्धिमान मूड के साथ व होज करते हैं, मुर्ख अपने सारे मन की बात खोल देता है, परंतु बुद्धिमान अपने मन को रोकता और शान्त कर देता है, जब हाकीम जुटी बात के ओर कान लगाता है, तब उसके सब सेवक दुष्ट हो जाते हैं, निर्धन और अंधेर करने वाला पुरुष एक समा और यहोवा दोनों की आखों में जोती देता है, जो राजा कंगालों का न्याय सच्चाई से चुकाता है, उसकी गद्धी सदैवस्तिर रहती है, छड़ी और डाट से बुद्धिमानी प्राप्त होती है, परंतु जो लड़का योही छोड़ा जाता है, वह अपनी माता के लज्या का कारण होता है, दुष्टों के बढ़ने से अपराद भी बढ़ता है, परंतु अंत में धर्मी लोग उनका गिरना देख लेते हैं, अपने बेटे की ताड़ ना कर, तब उससे तुझे चेर मिलेगा, और तेरा मान सुखी हो जाएगा, जहां दर्शन की बात नही हो जाते हैं, और जो व्यवस्ता को मानता है, वह धन्य होता है, दास बातों ही के द्वारा सुधारा नहीं जाता, क्योंकि वह समझ कर भी नहीं मानता, क्या तु बाते करने में उतावली करने वाले मनुश को देखता है, उससे अधिकतो मुर्ख ही से आशा है, जो अपने द वह दास अंत में उसका बेटा बन बैठता है। क्रोध करने वाला मनुष जगडा मचाता है और अत्यंत क्रोध करने वाला अपरादी भी होता है। मनुष गर्व के कारण नीचा खाता है। परंतु नम्र आत्मावाला महिमा का अधिकारी होता है। जो चोर की संगती करता है वह अपने प्रान का बैरी होता है। शपत खाने पर भी वह बात को प्रगट नहीं करता। मनुष का भय खाना फंदा तो जाता है। परंतु जो परमेशो पर भरोसा रखता है वह उचे स्थान पर चढ़ाया गाता है। हाकिम से भेट करना बहुत लोग चाहते हैं। परंतु मनुष का न्याय योहवा ही करता है। धर्मी लोग कुटिल मनुषों से ग्रुणा करते हैं। और दुष्ट जन भी सिधी चाल च करने वालों से ग्रुणा करता है।